तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे उस प्रोसेस के बारे में जिसमें कि ग्लूकोज के मॉलिक्यूल का कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता है और large number of ATP molecule release होते हैं जो कि डिफरेंट सेलुलर मेटाबॉलिज्म में यूज होते हैं, नीडेड होते हैं उसके लिए। तो in eukaryote this step takes place within the mitochondria and requires O2, यानी ये सब जो प्रोसेस है वो कहाँ होती है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और इसके लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं Aerobic respiration. तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे Aerobic respiration के बारे में। Aerobic respiration is the process that leads to a complete oxidation of organic substance in the presence of oxygen. वही बात। और दूसरी चीज, releases CO2, water and a large number of energy present in the substrate. तो दो चीजें यहाँ पे हो गई, एक तो ये प्रोसेस जो होगा कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा ऑर्गेनिक सब्सटेंस का in the presence of oxygen, और इसका प्रोडक्ट क्या बनेगा इसमें, CO2, water and large number of energy in the form of ATP। तो जब Aerobic respiration होगा ऑक्सीजन के प्रेजेंस में तो उसमें माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये प्रोसेस होगी और प्रोडक्ट इसका जो होगा, एंड प्रोडक्ट होगा वो CO2, water and ATP, large number of ATP होगा। इसी को हम लोग बोलेंगे Aerobic respiration. तो Aerobic respiration, अ, कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और फाइनल प्रोडक्ट जो ग्लाइकोलिसिस का है पायरुवेट या pyruvic acid is transported from cytoplasm into mitochondria, ठीक है। तो अब जो पायरुविक एसिड आपका बना ग्लाइकोलिसिस के अंदर, वो कहाँ बनता है, ये ग्लाइकोलिसिस जो प्रोसेस होती है वो होती है साइटोप्लाज्म में। अब ये साइटोप्लाज्म एंटर करेगा माइटोकॉन्ड्रिया में, तो माइटोकॉन्ड्रिया में एंटर करने के बाद उसका फिर वहां पे कंप्लीट ऑक्सीडेशन होगा और जो एंड प्रोडक्ट है कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ वो फॉर्मेशन होगा। तो complete oxidation of pyruvate by step wise removal of all hydrogen atom leaving 3 molecule of CO2। अब जैसा कि आप जानते हैं पायरुवेट का जो फार्मूला होता है C H three C H C O H, तो इसमें क्या होगा, जितने भी हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हैं वो इसमें से निकाल लिए जाएंगे, तो बचेगा इसमें क्या, सी ओ टू, ठीक है। दूसरी चीज, passing of electron removal as part of hydrogen atom to molecular O two with simultaneous synthesis of ATP. और इसमें जो इलेक्ट्रॉन होगा, है ना, जो इलेक्ट्रॉन होगा वो रिमूवल, रिमूव होगा कैसे, as a part of hydrogen atom to molecular O two. तो इसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो हाइड्रोजन एटम से निकलकर मॉलिक्यूलर O2 के फॉर्म में और विद सिंथेसिस एटीपी के सिंथेसिस के फॉर्म में होगा। इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि ये जो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होता है वो किस तरह से होता है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में हम लोग इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि किस तरह से एटीपी की सिंथेसिस होती है। इसके बाद इसमें देखना एक इंटरेस्टिंग चीज ये है कि first process takes place in the matrix of mitochondria while second process located on the inner membrane of mitochondria. तो यहाँ पे जो एरोबिक प्रोसेस है ये दो स्टेप में होगी। इसमें एक होगा क्रेब्स साइकिल या ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल और दूसरा जो स्टेप होगा वो होगा electron transport system and oxidative phosphorylation. उसके बारे में हम लोग अब डिस्कस करेंगे आगे यहाँ पे। तो टू स्टेप में सारा रिएक्शन यहाँ पे होगा। जो दूसरा रिएक्शन, पहला रिएक्शन माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होगा, जबकि दूसरा reaction inner membrane of mitochondria में होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो ग्लाइकोलिसिस का एंड प्रोडक्ट है वो पायरुविक एसिड या पायरुवेट है और ये एंटर करता है साइटोसॉल से माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ये एक कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ रिएक्शन जिसको कि हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन प्रोसेस में एंटर करता है और ये एंजाइम जो इसमें यूज होता है वो है पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज। यानी हम ये कह सकते हैं कि ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल के बीच में एक रिएक्शन का, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का सेट और होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। तो उसमें होता क्या है, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये रिएक्शन है, पायरुविक एसिड है, ये पायरुविक एसिड और कोएंजाइम ए और एनएडी, ये मैग्नीशियम आयन और पायरुवेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम के प्रेजेंस में किसमें चेंज होते हैं, कोएंजाइम अब चेंज हो जाएगा एसिटिल कोएंजाइम ए में। जो पायरुविक एसिड का फार्मूला आप जानते हैं C H three C O C O H होता है, तो जो उसमें एसिटिल ग्रुप होता है वो कोएंजाइम के साथ ऐड होकर के एसिटिल कोएंजाइम बनाता है, इसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाती है और जो हाइड्रोजन है वो एनएडी को चेंज कर देता है N A D H H plus में। तो इस तरह से यहाँ पे पायरुविक एसिड का डिहाइड्रोजनेशन हो रहा है या कह सकते हैं ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड भी यहाँ पे रिलीज हो रही है, इसीलिए इस प्रोसेस का नाम क्या होगा, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, क्योंकि हाइड्रोजन रिलीज हो रही है और कार्बन डाइऑक्साइड भी रिलीज हो रही है, इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग बोल सकते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। तो ये जितना एक वन स्टेप रिएक्शन नहीं है, इसमें बहुत सारे इंटरमीडिएट प्रोडक्ट ही बनते हैं जिसको कि आपके सिलेबस में नहीं बताया गया है। लेकिन ये एक अगर कंप्लीट कंप्लीट प्रोसेस को हम देखें तो pyruvic acid plus coenzyme A plus NAD in the presence of magnesium ion pyruvate dehydrogenase forms acetyl coenzyme A plus carbon dioxide plus NADH H plus. तो अब जो ये यहाँ पे एसिटिल कोएंजाइम ए बनता है वो अब पार्टिसिपेट करेगा किसमें, क्रेब साइकिल के अंदर। तो नीचे आप डायग्राम में यहाँ पे देख रहे हैं पायरुवेट जो है वो ये ये, ये जो पूरी प्रोसेस है कोएंजाइम ए ऐड होकर एसिटिल कोएंजाइम ए बनाया और N A D H H plus का फॉर्मेशन हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है। ये थ्री कार्बन कंपाउंड है, ये टू कार्बन कंपाउंड है, क्योंकि यहाँ पे एक कार्बन डाइऑक्साइड निकल गई है। अब ये एंटर करेगा सिट्रिक एसिड साइकिल या क्रेब साइकिल में। तो क्रेब साइकिल कहाँ पे होती है, हमने बताया ये भी माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है। दूसरी चीज यहाँ पे ये बताने की बात है कि यहाँ पे पायरुविक एसिड जो यहाँ पे बना था वो टू मॉलिक्यूल होगा हमेशा, तो एटीपी जहाँ भी रिलीज होगी इसमें अब डबल होगी, ठीक है, क्योंकि जो ग्लूकोज का अगर एक मॉलिक्यूल है तो उससे कितने पायरुविक एसिड बनते हैं, two molecule of pyruvic acid बनते हैं। तो जो यहाँ पे एनएडीएच बनेगा वो अब आपका टू एन ए, ये इसमें रिएक्शन में सिंगल एनएडीएच दिखाया गया है, लेकिन यहाँ पे एक्चुअली ये टू होगा क्योंकि ये सारे मॉलिक्यूल अब डबल हो जाएंगे। जितना भी आप आगे देख रहे हैं ये सब डबल मॉलिक्यूल होंगे, यहाँ पे सिंगल मॉलिक्यूल का रिएक्शन दिखाया गया है क्योंकि पायरुविक एसिड जो फॉर्म हुआ वो ग्लूकोज का अगर एक मॉलिक्यूल है तो यहाँ पे सारा रिएक्शन डबल हो जाएगा। तो इस तरह से हम पूरी प्रोसेस को अब आगे देखते हैं। ये जो आगे अब देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या सिट्रिक एसिड साइकिल, या फिर जो इन्वेंटर थे इनके हैंस क्रेब, उनके नाम, उनके बाद, उनके नाम के बाद इसको कहा जाने लगा क्रेब साइकिल। जैसा हम लोग केल्विन साइकिल में बताए थे कि केल्विन साइकिल उनके नाम के बाद बोला जाने लगा, उसी तरह यहाँ हैंस क्रेब के बाद इसको क्रेब साइकिल ही बोला, बोला जाने लगा क्योंकि उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया था। तो एसिटिल कोएंजाइम है यहाँ पे एंटर कर जाता है क्रेब साइकिल के अंदर। अब क्रेब साइकिल को हम लोग डिटेल में देखेंगे।
तो यहाँ पे हमने देखा कि सिट्रिक एसिड साइकिल या क्रेब साइकिल और ग्लाइकोलिसिस के बीच में एक स्टेप होती है जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, जिसमें पायरुविक एसिड चेंज होता है एसिटिल कोएंजाइम ए में with the help of coenzyme A and यहाँ पे रिलीज होता है एनएडीएच और कार्बन डाइऑक्साइड का, इसीलिए इसको ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन बोलते हैं क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन रिलीज हो रही है तो ऑक्सीडेशन हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है, इसलिए डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है। इसके बाद अब जब एसिटिल कोएंजाइम ए एंटर करता है सिट्रिक एसिड साइकिल में, या इसको टीसीए साइकिल भी बोलते हैं, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या क्रेब साइकिल, तीनों नाम हैं इसके। तो इसमें होता क्या है कि acetyl coenzyme group, acetyl coenzyme A enter करता है क्रेब साइकिल में और अटैच होता है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड से। तो इस एसिटिल कोएंजाइम ए का एसिटिल ग्रुप जो है वो कंडेंस होता है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ। इसका आपका ये जो कोएंजाइम ए है इसका एसिटिल ग्रुप जो है वो, ये एसिटिल कोएंजाइम है तो इसका ये जो एसिटिल ग्रुप है ये ऑक्सैलो एसिटिक एसिड के साथ कंडेंस होता है और फॉर्मेशन करता है सिट्रिक एसिड का, और सिट्रिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो ये क्या है यहाँ पे, ये फोर कार्बन कंपाउंड है, इधर से जो एसिटिल कोएंजाइम आ रहा है ये टू कार्बन कंपाउंड है। तो टोटल जो फॉर्मेशन अब यहाँ पे हो रहा है वो सिक्स कार्बन कंपाउंड का हो रहा है। और यहाँ पे एंजाइम जो यूज होगा उसका नाम है सिट्रेट सिंथेटेज। नाम से ही क्लियर है, सिट्रिक एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है और सिंथेसिस हो रही है, इसीलिए इसका नाम हो गया सिट्रेट सिंथेटेज। यहाँ पे एक वाटर का मॉलिक्यूल भी एंट्री करता है। तो इस तरह से एसिटिल कोएंजाइम ए और ऑक्जेलो एसिटिक एसिड कंडेंस होकर के फॉर्मेशन करते हैं सिट्रिक एसिड का, ठीक है। और अब क्या होगा आगे, ये क्रेब्स साइकिल यहाँ से स्टार्ट हो जाती है। अब सिट्रिक एसिड यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे दिखाया गया अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड अगले स्टेप में, लेकिन इसके बीच में एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट और बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं आइसोसिट्रिक एसिड। आइसोसिट्रिक एसिड और सिट्रिक एसिड एक्चुअली वो आइसोमर ही है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद यहाँ पे ये आप देख रहे हैं ये N A D H H plus का फॉर्मेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन रिलीज हो रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे बनेगा ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड, एक और इंटरमीडिएट प्रोडक्ट यहाँ बनता है जो आपके बुक में मेंशन नहीं है, फिर भी मैं बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आइसोसिट्रिक एसिड है, फिर उसका रिडक्शन होकर के बनेगा ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड, फिर कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे रिलीज होगी, तब बनेगा फाइनली अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। तो डायरेक्ट भी आप इसको लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंने समझाने के लिए बताया कि ये सिक्स कार्बन कंपाउंड है, ये भी सिक्स कार्बन कंपाउंड है, ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड भी सिक्स कार्बन कंपाउंड है, और इससे कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ रिलीज होती है। अब ये फाइव कार्बन कंपाउंड बनेगा जिसका नाम है अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में इसमें से एक कार्बन डाइऑक्साइड और यहाँ पे रिलीज होगी। जब यहाँ पे एक कार्बन डाइऑक्साइड और रिलीज होगी तो अब जो मॉलिक्यूल बनेगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ रिलीज हो रहा है और N A D H H plus भी होगा, यानी एक बार और इसका रिडक्शन होगा तो बनेगा succinyl coenzyme A. Succinyl coenzyme A four carbon compound है। इसके बाद यहाँ पे एक एटीपी और रिलीज होती है, यानी एक फास्फेट ग्रुप यहाँ से निकलता है, लेकिन डायरेक्ट ना निकल के जीडीपी और जीटीपी के थ्रू निकलता है। यानी पहले वो जीटीपी बनाएगा जीडीपी से, फिर वो जी अपना फास्फेट ग्रुप ट्रांसफर कर देगा किसको, एटीपी को। तो इस तरह से यहाँ पर एटीपी का फॉर्मेशन होता है, है ना। इसके बाद फिर क्या होगा, ये सक्सिनिल कोएंजाइम ए इस फास्फेट ग्रुप के निकलने की वजह से अब चेंज हो जाएगा सक्सिनिक एसिड में। तो सक्सिनिक एसिड फिर क्या होगा, सक्सिनिक एसिड जो बनेगा वो फाइनली किसमें क्या फॉर्मेशन करेगा, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ठीक है। तो सक्सिनिक एसिड चेंज होगा मैलिक एसिड में, मैलिक एसिड चेंज होगा ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में। तो सक्सिनिक एसिड के बाद बीच में यहाँ पर भी एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बनता है जिसका नाम है फ्यूमेरिक एसिड। फ्यूमेरिक एसिड फिर चेंज होता है मैलिक एसिड में।
और मैलिक एसिड फिर यहाँ पे अब दो दो चीज़ें यहाँ पे होंगी। यहाँ पर भी हाइड्रोजन निकल रहा है, रिडक्शन हो रहा है, यहाँ पर भी रिडक्शन हो रहा है। तो सक्सीनिक एसिड से मैलिक एसिड के बीच में भी रिडक्शन हो रहा है यहाँ पे, लेकिन हाइड्रोजन रिलीज हो रही है F A D H two के फॉर्म में, एन ए डी एच के बजाय यहाँ पे एफ ए डी एच है। और फिर मैलिक एसिड से ऑक्जेलोएसिटिक एसिड बनता है, फिर यहाँ रिडक्शन हो रहा है, हाइड्रोजन रिलीज हो रही है, ये उसी तरह N A D H H plus के फॉर्म में ही रिलीज होगा। तो फिर ये ऑक्जेलो एसिड एसिड बनेगा यहाँ पे, जो कि फाइनली हम जहाँ से हम लोग स्टार्ट किए थे इस साइकिल को। तो इस तरह से ये पूरा एक साइकिल साइक्लिक मैनर में प्रोसेस हो रहा है, इसीलिए इसका नाम है सिट्रिक एसिड साइकिल या क्रेब्स साइकिल या ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। अब सवाल ये आता है कि ट्राई, ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल इसका नाम क्यों है? तो ये जो सिट्रिक एसिड होता है इसमें थ्री कार्बोक्सिल ग्रुप होते हैं, ट्राई कार्बोक्सिल ग्रुप होते हैं, इसीलिए इसका नाम है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो यहाँ पे जो अब जीडीपी से जो जीटीपी बना, ये सबस्ट्रेट लेवल फॉर्मेशन इसको बोलते हैं। अगर कभी पूछा जाए कि सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन कहाँ होता है, तो वो यही पॉइंट है जहाँ पे जीटीपी का जनरेशन हो रहा है, ठीक है। वो बाद में फाइनली आखिर वो एटीपी में ही चेंज हो जाता है। तो यहाँ तो इस तरह से हम देखते हैं कि एनएडीएच का फॉर्मेशन कितनी जगह पे हुआ, one two three and four, है ना। तो फोर प्लेस पे एनएडीएच का फॉर्मेशन हो रहा है और वन प्लेस पे एफएडीएच टू का फॉर्मेशन हो रहा है, और पायरुविक एसिड जो है वो टू मॉलिक्यूल बन रहा है, one glucose molecule forms two molecule of pyruvic acid, since there will be number will be double, है ना। तो NADH two and FADH two number will be double here. So one pyruvic acid और एसिटिल कोएंजाइम के बीच में एनएडीएच एच प्लस बन रहा है, सेकंड जो है सिट्रिक एसिड अल्फा कीटोग्लूटेरिक, और थर्ड जो है आपका alpha ketoglutarate and succinyl coenzyme के बीच में, और फोर्थ जो है आपका मैलिक एसिड एंड ऑक्जेलोएसिटिक एसिड के बीच में एफएडीएच यहाँ पे बन रहा है। तो इस तरह से one two three and four places, लेकिन ये क्या होगा, four N A D H H plus तो बन रहा है, लेकिन ये चूंकि डबल मॉलिक्यूल है इसलिए ये एट हो जाएगा यहाँ पे, और इसका नंबर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। यहाँ पे एक जगह एटीपी का भी फॉर्मेशन हो रहा है ये, तो ये चूंकि डबल होगा, एक अगर ग्लूकोज मॉलिक्यूल बात करें तो यहाँ पे ये भी डबल हो जाएगा, तो टू एटीपी होगा। तो टोटल रिएक्शन क्या होगा अब हम इसको देखते हैं। तो टोटल रिएक्शन में आप यहाँ देख रहे हैं, हम एक सिंगल मॉलिक्यूल को पायरुविक एसिड को लेकर चलें तो pyruvic acid plus N A D H, four N A D H plus four है ना यहाँ पूरा, यहाँ से स्टार्ट करिए, फोर है यहाँ पे, four N A D H plus F A D plus two H two O plus eight D P plus P I. तो क्या फॉर्मेशन होगा, Three carbon dioxide, four N A D H H plus, ये एक ही में है, एच ए प्लस एच प्लस बोलिए या एच टू कह सकते हैं, N A D H two भी कह सकते हैं इसको, और F A D H two plus A T P. तो ये single molecule of pyruvic acid के लिए है। अब इसी को हम टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो total reaction will be multiplied by two, है ना। यहाँ पे हम बाहर इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे टोटल रिएक्शन को, ये डबल मॉलिक्यूल बनता है एक्चुअली। तो अगर सिंगल ग्लूकोज मॉलिक्यूल की बात होगी तो ये पूरा रिएक्शन डबल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ four N A D H H plus के बजाय एट हो जाएगा, यहाँ वन के बजाय two F A D H two, यहाँ थ्री सी ओ टू के बजाय सिक्स सी ओ टू होगा, और यहाँ एक वन ए टी पी के बजाय टू ए टी पी होगा। तो इस तरह से ये पूरा क्रेब्स साइकिल के बारे में डिस्क्रिप्शन था। और इसमें एक खास बात यह है कि इस पूरे रिएक्शन में या इससे पहले जितने भी रिएक्शन हुए, ग्लाइकोलिसिस या ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन जो फेज था, उसमें कहीं भी ऑक्सीजन अटैच नहीं हुई अभी तक, जबकि ये Aerobic respiration है, इसके बावजूद अभी तक ऑक्सीजन का कोई रोल इसमें नहीं हुआ है। अब जो अगला स्टेप हम लोग पढ़ेंगे उसमें ऑक्सीजन का रोल होगा। तो इस तरह से ये थ्रू आउट रिएक्शन हो गया पूरा इस क्रेब्स साइकिल या कह सकते हैं Aerobic respiration की जो प्रोसेस थी। इसके पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था वो था ग्लाइकोलिसिस के बारे में या एनएरोबिक प्रोसेस थी, ठीक है। तो ये इस तरह से आपका पूरा Aerobic respiration के बारे में हो गया। अब इसके आगे हम लोग जो यहाँ पे जो एंड प्रोडक्ट बन रहे हैं N A D H H plus और F A D H two, इनका क्या होता है आगे, और इनसे इन, अब चूंकि इसमें आप देख रहे हैं एटीपी एक या दो, दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं टोटली, तो बहुत ज़्यादा नंबर एटीपी यहाँ से रिलीज नहीं हो रहा है। तो अब ऐसा कौन सा रिएक्शन होगा जिसमें कि ज़्यादा नंबर ऑफ एटीपी का फॉर्मेशन होगा, उसी को हम लोग आगे पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में, और उसको एक साथ में हम लोग कहते हैं ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन। फास्फोरिलेशन का मतलब एटीपी की सिंथेसिस, जिसको हम लोग अब आगे पढ़ेंगे।